हेलो स्टूडेंट्स, मैं अमृत कौर। I hope आप अपने घर में सेफ होंगे। स्टूडेंट्स, हमारा आज का जो टॉपिक है वो है ट्रेनिंग यानी कि प्रशिक्षण। आ, हम इसके बारे में आज थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि ट्रेनिंग किसे कह सकते हैं। तो प्रशिक्षण का मुख्य जो अध्याय होता है वो होता है आपकी हैबिट्स को का निर्माण करना, यानी कि उनको बनाना जो आपकी हैबिट्स हैं, आपकी आदत है। हम स्टूडेंट को अच्छी आदतें डालने में जितनी अधिक सहायता देंगे उतना ही अधिक अच्छे ढंग से वे जीवन के लिए तैयार होंगे। ऑब्वियसली सी बात है, ये बात तो हम सभी समझ सकते हैं कि अगर स्टूडेंट में जितनी अच्छी आदत आप डालेंगे, चाहे वो डेली रूटीन्स की हों, चाहे वो राइटिंग स्किल्स हों, या और भी जैसे कि हमने छोटे बच्चों को ये सिखाया है कि आपको आफ्टर और बिफोर मील से आपको हैंड वॉश करना है, इस तरीके की छोटी-छोटी जितनी भी आदतें हम सोच सकते हैं, हम उनको जितना सिखाएंगे वो अपने जीवन के लिए उतना ही ज़्यादा अपनी लाइफ के लिए अच्छे प्रिपेयर हो सकते हैं। जब किसी काम को हम बार-बार किया जाता है तो उसका अभ्यास हो जाता है, यानी कि ये तो बड़ी नेचुरल सी बात है, जब हम किसी भी कार कोई भी काम होगा हम उसको अगेन एंड अगेन करेंगे और उसको प्रैक्टिस जो है बहुत ज़्यादा हो जाती है और उस काम को करने के लिए अपेक्षित कौशल का हमारे अंदर एक डेवलपमेंट अपने आप हो जाता है, यही ट्रेनिंग कहलाता है। भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य होता है बच्चों में लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, इन चारों जो भी हमारे स्किल्स हैं इनका डेवलपमेंट करना। इन चारों स्किल्स का डेवलपमेंट प्रशिक्षण द्वारा ही संभव हो पाता है। अगर आप कहें कि लिसनिंग, तो लिसनिंग भी हम कह सकते हैं कि जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी उतना ज़्यादा होगा। स्पीकिंग, स्पीकिंग हम स्टूडेंट को बोलने का जितना अधिक डिबेट्स के थ्रू या और भी जितने भी मेथड्स हैं उनके थ्रू, हम लेक्चर के थ्रू हम उनको बोलने का मौका देंगे तो उनकी स्पीकिंग स्किल्स में भी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट होगा। रीडिंग में डेवलपमेंट करा सकते हैं और राइटिंग में स्पेशली डेवलपमेंट करा सकते हैं। ज्ञानेंद्रियों और कामेंद्रियों का शिक्षा का संबंध भी प्रशिक्षण के साथ होता है। जो हमारी सिक्स सेंसेस होती हैं उनका भी जो रिलेशन होता है वो शिक्षा में ट्रेनिंग के साथ ही उनका संबंध माना जाता है। अब जो हमारी ट्रेनिंग है उसका अर्थ केवल किसी स्किल्स का विकास करने तक ही इसको हम नहीं मान सकते हैं। इसके अंतर्गत किसी भी ऐसी बात का सीखना सम्मिलित है जिसमें जो हमारे बाह्य प्रदर्शन है उसकी आवश्यकता पड़ती है, यानी कि जिसको हम दूसरे को दिखा सकते हैं, जो हमारी प्रेजेंटेशंस होती हैं, जो आउटर प्रेजेंटेशंस होती हैं, उनको अगर हम अपने बाहर दिखाएं अपने लाइफ में, उसी को हम प्रशिक्षण बोल सकते हैं। प्रशिक्षण शिक्षण में से भिन्न प्रत्यय है। शिक्षण का संबंध उस व्यवहार से होता है जिसमें बुद्धि पक्ष की प्रधानता होती है, यानी शिक्षा बुद्धि से रिलेटेड होती है। उदाहरण के लिए जब हम किसी बच्चे को किसी विषय में किसी भी विषय का सैद्धांतिक ज्ञान दे रहे हैं और उसमें बुद्धि का प्रदर्शन अधिक होता है, परंतु जैसे ही बुद्धि के प्रदर्शन की यात्रा हो जाती है तो यह प्रशिक्षण कहलाता है। यानी कि जो आपने सिखाया वो तो हम शिक्षा के अकॉर्डिंगली बुद्धि का यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जब स्टूडेंट उसी काम को अगेन एंड अगेन मतलब प्रैक्टिस करता है तो वो प्रशिक्षण कहलाता है, क्योंकि वो उसकी ट्रेनिंग कर रहा है। अगर हम देखें कि जो हमारी ट्रेनिंग है उसकी क्या-क्या विशेषताएँ यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं। यह व्यक्ति में किसी कौशल का विकास करने से संबंधित होते हैं, यानी कि जो ट्रेनिंग होती है वो किसी भी व्यक्ति में किसी भी स्किल्स को डेवलपमेंट करने से संबंधित है। इसमें अभ्यास का मुख्य स्थान है, निर्देशन तथा अध्ययन आदि इसमें सहायक है। इसमें बुद्धि की अपेक्षा क्रिया पक्ष की प्रधानता होती है। बुद्धि के साथ साथ इसमें जो काम करने की एक आ, कहा जाए प्रैक्टिस की जो भावना होती है उस पर ज़्यादा बल दिया जाता है। इसका संबंध हमारे व्यवहार और क्रियाओं के बाह्य पक्ष के प्रदर्शन के साथ भी होता है। इसमें ज्ञानेंद्रियों और कामेंद्रियों का प्रशिक्षण भी सम्मिलित होता है। तो कहीं ना कहीं हमारा जो है ट्रेनिंग वो शिक्षा से रिलेटेड तो है, परंतु अगर शिक्षा और ट्रेनिंग यानी कि जो हमारी एजुकेशन है और जो ट्रेनिंग है अगर दोनों मिल जाएँ तो स्टूडेंट के जीवन को हम बहुत अच्छे ढंग से तैयार कर सकते हैं। स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है साक्षरता यानी कि Literacy. साक्षरता यानी कि Literacy. साक्षरता क्या होती है? भारत में किसी भी व्यक्ति को साक्षर तब कहा जाता है जब वह अपना नाम लिख सके या पढ़ सके, उसे पैसे का हिसाब किताब करना अथवा समझना आता हो। उसी को हम साक्षर बोल सकते हैं, जो इन चीज़ों को समझ सकता है क्योंकि उसे अक्षरों का ज्ञान होता है, जिसे अक्षरों का ज्ञान हो। हमारे जो देश में साक्षरता की दर, साक्षरता की दर भी क्षेत्र में पढ़ी लिखी जनसंख्या के वहाँ के लोगों की संख्या के अनुपात में है, जिसका अधिकतर जो प्रदर्शन होता है वो प्रतिशत में देखा जाता है कि आप उसको परसेंटेज में देख सकते हैं, आप काउंटिंग नहीं करते हैं इसमें कि हमारे यहाँ पे साक्षरता दर कितनी मानी जाती है। जो पुराना टाइम था, प्राचीन काल में साक्षरता जो हमारी Literacy थी उसके अकॉर्डिंगली प्राचीन काल में बहुत से लोग आ, सरल होते थे और उनकी ज़रूरतें भी ना के बराबर होती थी। उस समय बहुत ही कम लोग जो है पढ़े लिखे होते थे। जिस समय भारत आज़ाद हुआ उस समय भारत की साक्षरता केवल 12% थी। मतलब जिस समय भारत जो है वो 1947 में जब आ, हमको आज़ादी प्राप्त हुई तब भारत की जो साक्षरता थी वो केवल 12% आंकी गई थी। हमारे यहाँ पे साक्षरता की आवश्यकता क्यों होती है? धीरे धीरे जब मनुष्य ने प्रगति करनी शुरू की तो अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उसने पढ़ने लिखने की आवश्यकता उसे महसूस हुई। साक्षर व्यक्ति ही देश की भलाई के लिए कार्य कर सकता है, अन्यथा जो लोग अनपढ़ व्यक्ति हैं उनको इस युग में अपनी ज़रूरतों को ही पूरा करने में अक्सर वो अपने आप को ऐसा असहाय महसूस करते हैं कि वो इतनी मेहनत के बावजूद भी कुछ आगे बढ़ने में उन्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। साक्षरता ही है जो मनुष्य को सफल होने में सहायता करती है और Literacy व्यक्ति को कोई भी नहीं ठग सकता और उसका शोषण नहीं किया जा सकता। यानी कि जो इंसान समझ सकता है, जो पढ़ सकता है, उसको समझने की उसमें थोड़ी डेवलपमेंट ज़्यादा होती है, उसको आप इजीली बेवकूफ़ नहीं बना सकते और वो आसानी से आप उसे ठग भी नहीं सकते हैं, उसको आसानी से कोई धोखा नहीं दे सकता, उसको आसानी से कोई शोषण नहीं कर सकता है। अब साक्षरता के लिए उठाए गए कदम। भारतीय सरकार ने साक्षरता दर को बढ़ाने और लोगों को साक्षर बनाने के लिए बहुत से प्रयास किए हैं। इसके लिए राष्ट्रीय साक्षरता मिशन आदि चलाए गए हैं। शिक्षा के अधिकार के लागू होने के बाद से साक्षरता दर में वृद्धि हुई है और लोगों को शिक्षा की तरफ बढ़ावा दिया गया है। सरकार की तरफ से बहुत सारे कदम उठाए गए हैं। जो लोग अपने बच्चों को किसी प्राइवेट संस्था में अगर शिक्षा नहीं दिला सकते क्योंकि उनकी जो मासिक आय है वो कम होती है, तो सरकार ने उन्हें जो है गवर्नमेंट स्कूल्स यानी कि जो सरकारी विद्यालय होते हैं उनके थ्रू उन्हें मुफ्त में बुक्स, यूनिफॉर्म, बल्कि उन्हें खाना तक प्रोवाइड कराया जाता है स्टूडेंट को कि जिससे वो पढ़ सकें और उनके माता पिता पर उनकी पढ़ाई का बोझ ना बन सके वो। तो सरकार की द्वारा के द्वारा उठाए गए इन कदमों का हमें भी कहीं ना कहीं समर्थन करना चाहिए। आजकल के युग में साक्षरता क्या कहलाती है, साक्षरता दर हमें कहाँ पर पहुँचाती है? आज के समय में भारत के बहुत से राज्यों में पूर्ण रूप से साक्षरता दर को प्राप्त कर लिया है। केरल राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक मानी गई है क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो पढ़े लिखे होते हैं। अब इसका जो हम साक्षरता का जो एक निष्कर्ष निकालते हैं वो क्या कह सकते हैं? Literacy की परिभाषा हर देश में अलग अलग है। Literacy से ही हर व्यक्ति के जीवन का उदार उदार होता है। हम सबको साक्षरता के हित में कदम उठाने चाहिए और देश को पूर्ण रूप से साक्षर बनाना चाहिए। साक्षरता से ही व्यक्ति अपने अधिकारों, साक्षर व्यक्ति को अंधविश्वासों से भी मुक्ति मिलती है, शोषण होने का भी जो पर भी रोक लगाई जा सकती है और वो अपनी जो प्रगति है, जो प्रोग्रेस है, उसके पथ पर भी वो अग्रसर हो सकता है। तो साक्षरता हमें कहीं ना कहीं जो है आगे बढ़ाने में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो आप भी इस साक्षरता में अपने आप को समर्पित कीजिए, खुद भी साक्षर बनिए और दूसरों को भी साक्षर बनाने का प्रयास कीजिए। Thank you and have a nice day.